तो हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्ते। तो दोस्तों, आज हमने chhole ki recipe लेकर आए हैं जो बहुत ही सुपर टेस्टी छोला बना है। तो छोले किसे पसंद ना हो, छोला किसके घर दस दिन के अंदर में एक बार नहीं बनता हो। तो ये वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, बहुत ही आसान सी रेसिपी लेकर आए हैं। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, और चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए इस छोले की आसान सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और बताती हूँ कि हमने कितने कम मसाले से छोले बना के सुपर टेस्टी रेडी किए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने छोला बनाने के लिए ये कटोरा, ये हमने चना लिए थे, इसे रात भर के लिए भिगो के रख दिए थे। तो ये बहुत अच्छे से फूल चुका है। अगर आपका आप चार पाँच घंटे भी भिगो के रख सकते हो। तो देखिए हम एक कुकर लेंगे, कुकर में सारे ही चने को डाल देंगे और उसके बाद से इसमें पानी डालेंगे। तो ये हमारा रात भर भिगोया हुआ चना है, तो इसमें पानी का मात्रा ज़्यादा नहीं रखेंगे क्योंकि बहुत ही जल्दी ये उबल जाता है। तो देखिए इसी कटोरे से हम आधा से एक कटोरा पानी डालेंगे। उसके बाद से देखिए हम एक सूती कपड़ा लेंगे, इस कपड़े में दो तेज़पात लेंगे। देखिए यहीं पे चार से पाँच काली मिर्च लेंगे और कुछ यहीं पे एक इंच इतना दालचीनी के टुकड़े लेंगे। और देखिए एक से डेढ़ चम्मच हमने यहाँ पे ये चाय पत्ती लेंगे। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। देखिए बस इस पो, इसे पोटली बना लेंगे और अपने चने के अंदर इसे डाल देंगे। देखिए इस तरह से इसका पोटली बना के और अपने इस पानी के अंदर डाल देंगे और कुकर के ढक्कन को लगा के चार से पाँच सीटी आने देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो चलिए चार पाँच सीटी अपने कुकर को गैस पे रख के लगा लेते हैं। अब देखिए हमने कुकर को गैस पे रख दी है। अब यहीं पे दो बड़ी साइज़ के टमाटर और तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिए हैं, दो हरी मिर्च। तो इसे सबको हम बारीक कट कर लेंगे। तब तक हमारे चने में सीटी भी आएगी, तब तक हम अपने मसाले की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हम अपने टमाटर को प्यूरी बनाएंगे। तो इसे रफली चॉप कर लिए हैं। इसे एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें रख के इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो हमने टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाएंगे। तो देखिए हमने मिक्सी जार में इसे रख लेंगे। उसके बाद से दो हरी मिर्च लिए थे, उसे भी यहाँ पर छोटा छोटा कट कर लेंगे और इसे एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। उसके बाद से देखिए हम अपने टम, अपने प्याज को बारीक कट करेंगे चौक। आप चाहे तो इसका प्यूरी भी बना सकते हो, लेकिन उसका टेस्ट थोड़ा सा कड़वा आता है, इसलिए हम इसे रफली एकदम फाइन कट करेंगे और इस प्याज को हम भून के बनाएंगे। आप चाहे तो इसका पेस्ट बना सकते हो। तो इतना मज़ा नहीं आता है छोले में प्याज का टेस्ट। तो इसका हम बारीक इसे कट कर लेंगे, एकदम बारीक कट करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने प्याज को भी बारीक कट कर लिए हैं।
और यहीं पे अपने टमाटर को भी पीस लिए हैं। तो चलिए चलते हैं अब अगले प्रोसेस की तरफ। तो अब देखिए हमारे पाँच सीटी लगने पे हमारे छोले बहुत ही अच्छे से उबल चुका है और बहुत ही अच्छा इसमें चाय पत्ती का कलर भी आया है। तो देखिए हम अपने इस पोटली को निकाल लेंगे और आप लोगों को दिखाती हूँ कि कितना बढ़िया इस चने में गला हुआ है। देख, आप देख सकते हैं थोड़ी सी उंगली से प्रेस कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो जा रहा है। तो बस हम क्या करेंगे, अपने चने को अलग निकाल लेंगे और इसका पानी फेंक देंगे। आप चाहे तो इसके पानी ग्रेवी में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हमें इसका चाय पत्ती का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है मेरी सासू माँ को, तो हम इस पानी का यूज नहीं करेंगे। तो अपने सिर्फ चने को निकाल के अलग कर लेंगे। अब चलिए हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे कढ़ाई को रख के गरम कर लिए हैं। अब इसमें हम अपनी मसाले बनाएंगे। तो हमने कढ़ाई गरम कर लेंगे, उसके बाद से इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच ऑयल। तो देखिए एक चम्मच बड़ी ऑयल डाल दिए, उसके बाद ऑयल को गर्म होने देंगे। तो आप देख सकते हैं ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। वहीं पे दो तेज़पात और दो सूखी मिर्च, एक हरी इलायची और कुछ दालचीनी के टुकड़े डाल देंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे। इसे अच्छे से भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसे अच्छे से हमारा जब जीरा भून जाएगा तो यहीं पे अपना बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को भी अच्छे से गोल्डन सुनहरे होने देंगे। तो देखिए इसे सबको मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। इससे प्याज का जो मीठापन इसमें बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसे अच्छे से भूनेंगे। दो तीन मिनट में हमारा प्याज बहुत ही अच्छे से सुनहरे गोल्डन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर बहुत ही अच्छे से चेंज हो चुका है। अब यहीं पे अपने मसाले ऐड करेंगे। तो देखिए एक चम्मच जीरा डालेंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ध्यान रखें गैस के फ्लेम को एकदम मीडियम रखें, क्योंकि सूखी मसाले हम डाल रहे हैं, मसाले जलने की संभावना होगी। और यहीं पे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और एक से डेढ़ चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे। और यहीं पे हमने एक चम्मच राकेश के छोले मसाले डाले हैं। बस इसे मिक्स करेंगे दो मिनट तक और इसे एकदम ध्यान रखें गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखना है। तो इसे दो मिनट तक चलाएंगे। तो आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुका है। अब यहीं पर एक चम्मच बड़ी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट बनाए थे, इसे भी डाल देंगे और इसे मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ भी मसाले को हम दो से तीन मिनट पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं दो मिनट तक मसाले पक चुकी है। अब यहीं पे जो हमने टमाटर का पेस्ट बनाए थे इसे हम डाल देंगे और इसे भी हम मिक्स करेंगे।
अब देखिए दोस्तों, हमारे जार में जो मसाले बचे थे उसे भी धो के डाल लेंगे। अब यहीं पे डालेंगे हम अपना स्वाद अनुसार नमक, ताकि जो हमारा टमाटर है वो अच्छे से पक जाए, टमाटर के कच्चापन जल्दी से ख़त्म हो जाए। देखिए यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। आप चाहे तो नमक को छोले के साथ भी डाल सकते हैं। तो आपको अगर नमक का अंदाज़ हो तो आप मसाले के साथ ही डाल दें। बस इसे मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से भुनेंगे मसाले को। मसाले को जब तक भुनेंगे तब तक मसाले में से साइड से तेल ना निकल जाए। तो चलिए मसाले को हम लमसम पाँच से दस मिनट तक भूनेंगे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे। तो आप देख सकते हैं हमने मसाले को बीच बीच में चलाते भी रहेंगे और इसे इस तरह से बहुत ही अच्छे से देखिए हमारे मसाले में कलर आ चुका है और बहुत ही अच्छे से भून रहा है। बस इसे दो मिनट और भूनेंगे, करीब हम इसे सब मिला के आठ मिनट मसाले को भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं करीब हमारा छः मिनट से मसाले भून रहा है मीडियम फ्लेम पे। देख सकते हैं हमारे मसाले पूरे टोटल आठ मिनट से भून रहा है और बहुत ही अच्छे से मसाला भून चुका है। किनारे से तेल भी निकलना शुरू हो गया है। अब यहीं पे अपने छोले को डाल देंगे और मसाले के साथ भी छोले को दो मिनट भूनेंगे ताकि छोले में मसाले अच्छे से कोट हो जाए। तो बस इस तरह से मसाले में अच्छे से छोले को भूनेंगे। तो, तो आप देखिए दोस्तों, हमने थोड़ा सा छोले को हम मैश करेंगे इस तरह से कलछी के मदद से, ताकि हमारा जो ग्रेवी हो थोड़ा थिक हो। तो इस तरह से हम थोड़ा सा देखिए मैश करेंगे, करीब एक कलछी इतना हम छोले को मैश करेंगे। तो इसे जो ग्रेवी होगा छोले के बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो देखिए इस तरह से हम करीब एक, आप देख सकते हैं एक कलछी इतना छोले को मैश किए हैं। बस दो मिनट हो चुका है हमारा छोला मसाले के साथ भूनते हुए। अब यहीं पे हम पानी ऐड करेंगे। तो देखिए एक गिलास पानी ऐड कर दिए, लेकिन हमारा छोला थोड़ा सा ठीक लग रहा है। इसमें हम एक एक गिलास और पानी ऐड करेंगे तो करीब हम इसमें डेढ़ गिलास पानी को यूज करेंगे। तो आप अपने ग्रेवी के हिसाब से पानी ऐड कीजिएगा। मुझे थोड़ा सा चावल के साथ खाना है तो इसमें हम डेढ़ गिलास पानी ऐड करेंगे। बस इतना ही हमको पानी ऐड करना है। अब इसे ढक के हम सिर्फ पाँच से छः मिनट पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा पाँच मिनट हो चुका है, छोले बहुत अच्छे से गाढ़ा हो गया है। देखिए बहुत ही बढ़िया इसमें से खुशबू आ रही है। तो अब यहीं पे हम अपने गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद और कुछ फ्रेश कटा हुआ धनिया डालेंगे। तो चलिए पहले हम फ्लेम को बंद कर देते हैं ताकि हमारा छोला गाढ़ा ज़्यादा ना हो। ये ठंडा होने के बाद से थोड़ा गाढ़ा और होता है छोला। तो यहीं पे फ्रेश कटा हुआ धनिया डालेंगे, उसके बाद से चलेंगे इसे सर्व की तरफ। तो देखिए दोस्तों, हम इसे खाने के लिए एक प्लेट में सर्व कर लेंगे फटाफट।
तो इसे आप रोटी के साथ खाइए या जीरा राइस के साथ खाइए, सभी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। थोड़ा और फ्लेवर के लिए देखिए हम यहाँ पर घी डाल देंगे इसके ऊपर से। आप चाहे तो तड़के भी लगा सकते हैं, लेकिन हम तड़के नहीं लगाएँगे, सिर्फ घी डालेंगे। और थोड़ा अच्छा दिखने के लिए हमने देखिए यहाँ पर अच्छे दिखने के लिए हरी मिर्च को इस तरह से सजा देंगे। तो दोस्तों आज का हमारा रेसिपी कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ऐसे वीडियो देखना हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए आप लोगों को ओके बाय, thank you.